हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है संदीप और आप सभी का welcome है Nothing Impossible के यूट्यूब चैनल पर। आशा करता हूं और उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और आप सभी की प्रिपरेशन भी बहुत ही अच्छे तरीके से चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग UGC NET first paper में एग्जाम 2022 और 23 के पॉइंट ऑफ व्यू से, इसके साथ साथ करंट टाइम में या वर्तमान समय में जो आपका एग्जाम चल रहा है उसके भी पॉइंट ऑफ व्यू से लोक विकास एवं पर्यावरण वाले यूनिट से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। वैसे ये सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं, 2019 और 18 के ये क्वेश्चन होंगे जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रही प्रैक्टिस सेट की बात, तो प्रैक्टिस सेट के लिए अगर आप चाहें तो आप प्रीवियस ईयर के जब तक पेपर, जब से पेपर हो रहे हैं और अब तक जितने भी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के बन चुके हैं उन सारे क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट कर जाइए। डिटेल्स के साथ आपका ईजिली क्वेश्चन वहां पर बन जाएगा, उसके लिए कोई नई प्रैक्टिस सेट की आवश्यकता आपको नहीं पड़ने वाली है। तो यहाँ पर जितना भी क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा सारे क्वेश्चन का आंसर आप सभी देने का प्रयास करिएगा। बहुत कम समय में ये मैं वीडियो कंप्लीट करूंगा और सारे क्वेश्चन आपको ईजिली मिल जाएंगे। और ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो एक भी क्वेश्चन आपको मिस नहीं करना है। वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखना है और लास्ट में कमेंट बॉक्स में लिखकर अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा, क्वेश्चन कैसा रहा। और कई सारे कमेंट मुझे आया था कि सेकंड यूनिट के जैसे रिसर्च एप्टीट्यूड वाला, तो उस पर भी मैं काम कर रहा हूँ, क्वेश्चन टाइप हो रहे हैं तो वो भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो जो भी यूनिट से आपको क्वेश्चन चाहिए उसको आप कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए, उसको मैं कवर करने का प्रयास करूंगा। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे यहाँ पर दिख रहा है। तो यहाँ पर देखिए पूछा गया है कि भारत में निम्नलिखित में से किस उद्योग में जल की अधिकतम खपत होती है। तो बेसिकली इन चारों विकल्पों में से ये आपको बताने का प्रयास करना है कि ऐसा कौन सा इंडस्ट्री या ऐसा कौन सा उद्योग है जिसमें जल की मात्रा या जल का अधिकतम जो है खर्च होता है। अब यहाँ पर इंजीनियरिंग उद्योग, उद्योग भी दिया गया है, वस्त्र उद्योग भी है, ताप विद्युत संयंत्र है और डी कागज और लुगदी उद्योग है। तो कमेंट बॉक्स में लिखकर जो है आप मुझे जवाब दीजिएगा कि कौन सा विकल्प आपका सही है। ये भी क्वेश्चन I think 2018 का ये क्वेश्चन है, 2018 में ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था लोक विकास एवं पर्यावरण वाले यूनिट से। देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, ताप विद्युत संयंत्र। तो भारत में इन चारों विकल्पों में से जो है ताप विद्युत संयंत्र उद्योग में जो है सबसे ज़्यादा जल का यहाँ पर खपत किया जाता है। अब बोलेंगे कैसे, तो यहाँ पर ताप विद्युत गृह में डायरेक्ट कोयला बर्न कर कर बिजली नहीं बनाई जाती है, कोयले को बर्न किया जाता है और ऊपर एक बॉयलर होता है जिसमें पानी होता है और पानी को बॉयल किया जाता है और उससे पाइप इस तरीके से लगी होती है और उसका स्टीम पाइप के सहारे जो है टरबाइन तक पहुँचता है और उसके बाद से टरबाइन चलती है और बिजली बनता है। तो इस तरीके से यहाँ पर पानी का इस्तेमाल होता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा राइट आंसर। अगर आपने भी लगाया तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन देखने से पहले अगर आप नए सिरे से और प्रॉपर वे में UGC NET की प्रिपरेशन करना चाहते हैं और आपका सब्जेक्ट इंग्लिश, कॉमर्स, मैनेजमेंट और कंप्यूटर साइंस है, तो यहाँ पर आईएफएस इंस्टीट्यूट की तरफ से जो है 25 जुलाई 2022 से जो है नया बैच स्टार्ट किया जा रहा है इन सब्जेक्ट के लिए। तो आप जो है इन बैच को ज्वाइन करके अपनी प्रिपरेशन को बेहतर कर सकते हैं ताकि आप नेट और जेआरएफ क्रैक कर सके। इसके साथ ही साथ जो है सभी कोर्स में यहाँ पर आपको 20% का फ्लैट डिस्काउंट दिया जा रहा है। इसके साथ साथ इस इंस्टीट्यूट के तरफ से जो है आपको मनी बैक की गारंटी भी दी जा रही है, यानी कि अगर आप नेट या जेआरएफ क्लियर करते हैं तो यहाँ पर जो है आपका फीस पूरा रिफंड हो जाएगा। तो ये भी एक काफ़ी इंटरेस्टिंग यहाँ पर आपको ऑफर मिल रहा है। और अधिक जानकारी चाहिए तो यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है, इस कॉन्टैक्ट नंबर का आप इस्तेमाल करके अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर टू। देखिए इसमें पूछा जा रहा है क्या, यहाँ पर पूछा जा रहा है कि सल्फर डाइऑक्साइड प्रदूषण की जैव निगरानी पादप है, इन चारों विकल्पों में से कौन सा है? जो सल्फर डाइऑक्साइड गैस होती है वो यहाँ पर बेसिकली क्वेश्चन में यही पूछा गया है कि प्रदूषण की जैव निगरानी के पादप कौन-कौन से हैं। यहाँ पर क्या श्वेत देवदार, काई और शैवाल हैं जो मतलब इनको एब्जॉर्ब करते हैं, टमाटर और पत्तेदार सब्जी हैं, तंबाकू, अंगूर और बागसेम है, और एपिकॉट्स, अखरोट, आड़ू और इस तरीके से यहाँ पर ग्लेडियोलस यहाँ पर दिया गया है। तो इन चारों विकल्पों में से राइट आंसर आपका क्या है, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए। यहाँ पर श्वेत देवदार जो है वो काई, फिर उसके बाद से जिसको शैवाल बोलते हैं, यहाँ पर हरे हरे कलर की बरसात के समय में पानी के सहारे वो जम जाती है, आप सभी ने देखा होगा। तो ये जो है सल्फर डाइऑक्साइड को जो है एक तरीके से एब्जॉर्ब करता है, जैसे कि जैव निगरानी पादप के रूप में इसको आप समझ सकते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन ए क्या हो जाएगा हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपने ऑप्शन ए राइट आंसर बताया तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर थ्री। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि भूकंप को बड़ा भूकंप होने की संज्ञा दी जाती है यदि रिक्टर पैमाने पर इसका प्रभाव निम्न क्षेत्र में होता है। तो देखिए यहाँ पर बेसिकली रिक्टर स्केल का जो पैमाना होता है उसके कुछ मानक दिए गए हैं, लेकिन आपको ये याद रहना कि कौन सा मानक ऐसा है जिसको हम बड़ा भूकंप की संज्ञा दे सकते हैं कि ये भूकंप जो है काफ़ी ज़्यादा बड़े लेवल का है। तो बेसिकली यहाँ पर पहला दिया गया है 4.0 से लेके 4.9, बी दिया गया है 5.0 से लेके 5.9, सी दिया गया है 6.0 से लेके 6.9 और डी दिया गया है 7.0 से लेके 7.9। तो इसमें से राइट आंसर क्या है, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो को पॉज करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा समय मिलेगा और इसका राइट आंसर भी आप दे पाएंगे। ये सभी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये भी क्वेश्चन आपका 2018 का क्वेश्चन है, आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को देखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा गया था।
अब देखिए इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। 7.0 से लेकर अगर 7.9 के बीच में अगर कोई भूकंप आता है रिक्टर स्केल पे ये मानक जो है दर्ज किया जाता है डेटा, तो ये आपका बड़े भूकंप के अंतर्गत इसको शामिल किया जाता है, ये आपको याद रखना है। इसके साथ साथ ये भी आपको याद रखना है कि रिक्टर स्केल पे तो मेजर किया जाता है कि कितने लेवल का ये भूकंप है, लेकिन किस यंत्र से जो है भूकंप को मापा जाता है तो सिस्मोग्राफ से, ये आपको याद रखना है। तो इसमें कंफ्यूजिंग कभी नहीं होना है। इस किस पे मापा जाता है, रिक्टर स्केल जिसमें स्केल बना होता है पैमाना, ठीक है। उसके बाद से कौन सा यंत्र होता है तो सिस्मोग्राफ होता है, ये आपको याद रखना है। तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी ने option D right answer comment box में बताया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए यहाँ पर पूछा जा रहा है कि बायोमास को एक प्रमुख ऊर्जा स्रोत के रूप में प्रयोग करने में सबसे बड़ी बाधा कौन सी है। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। बायोमास की बात यहाँ पर की जा रही है, एक प्रमुख ऊर्जा स्रोत के रूप में जो है प्रयोग करने में सबसे बड़ी बाधा इन चारों में से क्या है। पहला दिया गया वाणिज्यिकरण के लिए प्रौद्योगिकी सुविकसित नहीं है। बी यहाँ पर दिया गया न्यून स्तर की ऊर्जा उत्पन्न होती है। सी है ऊर्जा फसल उगाने के लिए बहुत अधिक भूमि की आवश्यकता पड़ती है। और डी दिया गया दहन के कारण वायु प्रदूषण होता है। अब देखिए यहाँ पर इस विकल्प जो इस क्वेश्चन का जो है आपको राइट आंसर बताना है, तो वीडियो को पॉज करके इसका राइट आंसर जरूर बताइए। यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, दहन के कारण वायु प्रदूषण होता है। तो जितने भी बायो बायोमास ईंधन होता है आपका, बायोमास ईंधन का मतलब आपका जीवाश्म ईंधन, यानी कि जीव के अवशेषों के द्वारा जो ईंधन बना होता है, जिसमें पेट्रोल है, डीजल है, आपकी प्राकृतिक गैस, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो ईंधन होते हैं जब आप इनको ऊर्जा के लिए जलाते हैं या बर्न करते हैं तो उसमें से कई सारे अपशिष्ट गैस भी निकलते हैं। तो अगर आप इसका दहन करते हैं तो वायु प्रदूषण यहाँ पर होगा, ये आपको याद रखना है। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा हमारा राइट आंसर हो जाएगा। वर्तमान समय में आपको दे, आप देख सकते हैं कि नवीनीकरण जो ऊर्जा है उस पर काफ़ी ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है, जिसके अंदर सौर ऊर्जा का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करने पे काम किया जा रहा है, विंड ऊर्जा और मतलब जिससे किसी भी प्रकार का पोल्यूशन ना हो वो नवीकरणीय ऊर्जा के अंतर्गत आप उसको देख सकते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन डी आप सभी ने राइट आंसर बताया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर फाइव। देखिए ये क्वेश्चन अभिकथन और कारण वाला है। ऐसा भी क्वेश्चन आपको जैसे कि पांच क्वेश्चन यूनिट में पूछे जा रहे हैं तो एक क्वेश्चन शायद आपको इस तरीके से देखने को मिल जाएगा, अभिकथन कारण वाला और मैचिंग वाला क्वेश्चन। तो हम इसे देखते हैं। देखिए इसमें अभिकथन में क्या दिया गया कि जलवायु परिवर्तन भारत में सामाजिक तनाव बढ़ाएगा। कारण क्या बताया जा रहा है कि मौसम की चरम स्थिति की आवृत्ति और तीव्रता का खाद्य सुरक्षा पर गंभीर प्रभाव पड़ेगा। तो अब इन चारों विकल्पों में से आपको अपना राइट आंसर बताना है, क्या अभिकथन सही है, कारण सही है, क्या कारण अभिकथन को एक्सप्लेन कर रहा है, ये आपको समझना है। इसके बाद से आपको इसमें से राइट आंसर बताना है कि ए बी सी या डी सही है। तो सही आंसर क्या है, जवाब दें। देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए। यहाँ पर ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या कैसे, इसको थोड़ा सा मैं बता देता हूँ। अभिकथन में यही बताया गया कि जलवायु परिवर्तन भारत में सामाजिक तनाव बढ़ाएगा। जाहिर सी बात है जो क्लाइमेट चेंज है उससे काफ़ी ज़्यादा परिवर्तन आपको जलवायु संबंधी अलग अलग मौसम देखने को मिल रहा है। जैसे कि भारत में मौसम जो है काफ़ी ज़्यादा बदलाव देखने को आपको मिल रहा है। जहाँ पे मानसून बहुत ज़्यादा आता था, जैसे बारिश ज़्यादा होती थी, वहाँ पे बारिश कहीं पे कम हो गया है, कहीं पे गर्मी बढ़ गया है। वैश्विक स्तर पे ये देखने को मिला, जैसे इटली में भी क्लाइमेट चेंज की वजह से, तापमान बढ़ने की वजह से कहीं पे सेब की खेती होती थी तो वहाँ पर सेब की खेती पॉसिबल नहीं हो पा रही है। तो ये सारा मतलब वैश्विक स्तर पे, लेकिन ये भारत में भी जो है आपका सामाजिक तनाव का कारण बन सकता है। और इसके साथ साथ कारण क्या है कि मौसम की चरम स्थिति की आवृत्ति और तीव्रता का खाद्य सुरक्षा पर गंभीर प्रभाव पड़ेगा। यानी कि जो खाद्यान्न पदार्थ हम उगाते हैं उसमें कहीं ना कहीं समस्या ये उत्पन्न करेगा। क्लाइमेट चेंज का मतलब जितने भी हमारी फसलें हैं क्लाइमेट से ही संबंधित हैं। ज़्यादा बारिश होती है हम धान उगाते हैं, ठंड के मौसम में हम गेहूँ उगाते हैं, तो अगर जहाँ परिवर्तन होगा तो ये क्रॉप्स पे प्रभाव पड़ेगा, जिसके वजह से ये समस्या उत्पन्न हो सकती है। तो ए ऑप्शन क्या है हमारा राइट आंसर हो जाएगा। और ये सारा कुछ आपको देखने को मिल रहा है। हम जैसे जैसे आधुनिकीकरण की तरफ बढ़ रहे हैं और जितने ही भौतिक सुख सुविधाओं को हम अपने जीवन में ला रहे हैं, उतना ही ज़्यादा हम प्रकृति से दूर जा रहे हैं और प्रकृति को डिस्टर्ब करने का भी काम कर रहे हैं। और इसका प्रभाव आपको क्लाइमेट चेंज के रूप में देखने को मिल रहा है। हम मोटर गाड़ी, गा, इस गाड़ी जैसे कार, इस तरीके के संसाधनों का इस्तेमाल करते हैं। फॉसल फ्यूल जो है जीवाश्म ईंधन, उसका इस्तेमाल करते हैं, जिससे कई सारे हानिकारक गैस निकलते हैं और वायु प्रदूषण जैसा यहाँ पर समस्या आपको देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर बेसिकली ऑप्शन ए क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि हालिया अध्ययन से पता चला है कि गंगा नदी निकट भविष्य में और अधिक स्वच्छ नहीं होगी, निम्नलिखित में से कौन सा तर्क गलत है ये आपको बताना है। तो यहाँ पर बेसिकली ये बोला गया है कि हालिया अध्ययन में पता चला है कि गंगा नदी निकट भविष्य में यानी कि चार साल पाँच साल में जो है स्वच्छ नहीं हो सकती, भले ही उस पर कितना भी काम किया जा रहा है, क्योंकि किसी एक व्यक्ति का यहाँ पर ऐसा नहीं काम है कि पूरे नदी को साफ कर सकता है। यहाँ पर सामाजिक तौर पर प्रत्येक व्यक्ति का दायित्व होता है कि अगर वो किसी चीज़ को स्वच्छ रखना चाहता है तो वो स्वच्छ हो सकता है, लेकिन लोग ही चाहेंगे कि वो गंदा रहे तो वो कभी साफ नहीं हो सकता, ये भी आप समझ सकते हैं। तो निम्नलिखित में से कौन सा तर्क यहाँ पर गलत हो सकता है? नदी के प्रवाह का क्षीण होना, बी है जल शोधन संयंत्रों का विफलता, सी है जलवायु परिवर्तन और डी है बढ़ा, बढ़ा हुआ जलमल। तो यहाँ पर इन चारों में से राइट आंसर क्या होगा, इसका जवाब आप दीजिए। देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा, इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी। कैसे ये देखिए जलवायु परिवर्तन आपका मेन कारण है कि हालिया अध्ययन में पता चला है कि गंगा नदी निकट भविष्य में और अधिक स्वच्छ नहीं हो सकती, इसका कारण क्या है, जलवायु परिवर्तन है। इसी के अंतर्गत आपका नदी के प्रवाह का क्षीण होना भी आ जाएगा। जैसे जलवायु परिवर्तन से जो है आपके जो एटमॉस्फेयर है उसका तापमान बढ़ेगा, तो जो भी ग्लेशियर है हमारे गंगोत्री हिमालय पे, तो वो क्या होंगे, तापमान बढ़ने से जल्दी पिघल जाएंगे, तो पानी जब होगा ही नहीं तो नदी का प्रवाह अपने आप क्षीण हो जाएगा। तो मेन क्लाइमेट चेंज है और तो इसे आपको याद रखना है। और मेन देखिए कई सारे फैक्टर हैं यहाँ पे, और ये तो मेन फैक्टर है ये क्लाइमेट चेंज, लेकिन और भी अगर फैक्टर यहाँ पर दिया होता तो उसको भी हम शामिल कर सकते थे, लेकिन चार विकल्प दिए गए हैं तो जिस जिसमें सबसे उचित विकल्प आपका क्लाइमेट चेंज हो जाएगा। तो अगर आपने ऑप्शन सी राइट आंसर लगाया है तो आप इसका सही आंसर बता रहे हैं, ये आपको याद रखना है। इसके साथ ही साथ एक क्वेश्चन इस तरीके से मैं आपसे पूछता हूं कि और भी कौन-कौन से फैक्टर हैं जो गंगा नदी को निकट भविष्य में वर्तमान के परिप्रेक्ष्य में देखकर आपको बताना है कि गंगा नदी को निकट भविष्य में जो है अधिक स्वच्छ नहीं होने दे रहे हैं, ऐसे कौन-कौन से फैक्टर हैं। आपको जो है कमेंट बॉक्स में दो फैक्टर मुझे लिखकर बताने हैं। ये तो आपका 2018 का क्वेश्चन है, वहां पर ये पूछा गया था, क्लाइमेट चेंज इसका आंसर था। लेकिन मान लीजिए क्वेश्चन मॉडिफाई करके आपसे पूछ लिया जाए तो आपको बताना है कि ऐसे कौन से दो फैक्टर हैं जिसको देखकर आपको लगता है कि आने वाले समय में 4 से 5 साल में गंगा नदी और साफ नहीं हो सकती है। तो उम्मीद करता हूँ आपको क्वेश्चन क्लियर होगा और इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी ने सही बताया होगा कमेंट बॉक्स में। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 7। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि बृहत्तर वर्षा वन क्षेत्रों की कटाई का दीर्घावधि प्रभाव क्या हो सकता है। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। मतलब बृहत्तर वर्षा वन जो होते हैं, अगर वहां पर ज़्यादातर वनों की अगर कटाई हो जाती है तो उसका प्रभाव आपको देखने को क्या मिलेगा। वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की घटी हुई मात्रा, निचली भूमि में बढ़ा, बाढ़ आने की घटना में कमी, और सी है इन क्षेत्रों में अधिक वर्षा, और डी है मृदा अपरदन में वृद्धि। अब इन चारों में से राइट आंसर क्या है, इसका जवाब आपको देना है। देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा मृदा अपरदन में वृद्धि। तो आपको पता है कि पेड़ की जो जड़ें होती हैं वो मिट्टी को पकड़ के रखती हैं, तो जाहिर सी बात है कि अगर आप पेड़ को काट दोगे तो बरसात के समय में वहाँ से मिट्टी कटकर नदियों में चली जाएगी, और भी कई सारे फैक्टर हो जाएंगे। नदियों में जाएंगी तो नदियों का स्लोप कम हो जाएगा, फिर तटवर्ती क्षेत्रों में नदी के बाढ़ जैसे हालात उत्पन्न हो जाते हैं। तो कई सारे फैक्टर हैं यहाँ पर बेसिकली। लेकिन इस क्वेश्चन का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा, अगर बृहत्तर वर्षा वन क्षेत्रों में पेड़ों की कटाई आप कर देते हैं तो लंबे समय में आपको मृदा अपरदन में वृद्धि यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा हमारा राइट आंसर। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 8। देखिए ये भी क्वेश्चन अभिकथन और कारण वाला है। अभिकथन में दिया गया कि पर्यावरणीय और सामाजिक प्रभाव आकलन कभी भी अपर सॉरी यहाँ पे अपवर्जी है, ये अपवर्जी नहीं होते हैं। कारण क्या बताया गया कि पर्यावरणीय और सामाजिक प्रभाव आकलन एक ही स्पेक्ट्रम के विपरीत उद्देश्य है। अब यहाँ पर इन चारों विकल्पों में से आपको अपना राइट आंसर बताने का प्रयास करना है कि इन चारों में से कौन सा विकल्प आपका सही हो जाएगा। सभी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर के ये सारे क्वेश्चन हैं। 2021 का भी मैंने क्वेश्चन करा दिया, और 2020 का और 19 का क्वेश्चन टाइप हो रहा है, वो भी मैं जल्दी आपको प्रोवाइड कर दूंगा। आपके ये पांच क्वेश्चन कहीं जाने वाले नहीं हैं। वर्तमान समय में जितने कुछ चक्रवात आए हैं आपके एक दो साल के, उनको आपको देख लेने हैं, क्योंकि एक आध क्वेश्चन इससे भी आ, पूछा गया है, तो इनको देख लेना है। पर्यावरणीय संबंधी जो भी मुद्दे हैं कुछ करंट के, उनको भी देख लेना है। अगर करंट से भी एक आध क्वेश्चन टच करता है तो आप उसको भी बना लेंगे। देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी। क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। ए गलत है किंतु आर आपका सही है। ए जो दिया गया यहाँ पर अभिकथन वो गलत है। पर्यावरणीय और सामाजिक प्रभाव आकलन कभी भी अपवर्जी नहीं होते हैं, ये गलत दिया गया है, जबकि होते हैं नहीं दिया गया। अगर होते दिया गया होता तो ये तो सही हो जाता, नहीं की जगह। कारण क्या बताया गया था कि पर्यावरणीय और सामाजिक प्रभाव आकलन एक ही स्पेक्ट्रम के विपरीत उद्देश्य होते हैं, तो ये तो आपका पूरी तरीके से सही है। तो आर सही है, तो डी वाला विकल्प में केवल आर दिया गया है, तो इसलिए आर वाला हमारा ये राइट है जो कि डी में दिया गया है। तो डी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपने ऑप्शन डी बताया तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर नाइन। देखिए यहाँ पर पूछा क्या जा रहा है बेसिकली, इसमें दिया गया है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। तो यहाँ पर तीन स्टेटमेंट या कुछ कथन दिए गए हैं जिनको आपको पढ़ना है। उपयुक्त कथनों का विचार करने के बाद आपको इन चारों में से ही अपना राइट आंसर बताना है। तो सबसे पहले क्या दिया गया कि वातावरण में पश्च परावर्तित विकिरण को एल्बिडो की संज्ञा दी जाती है। और फिर दूसरा क्या दिया है, काया का ताप संतुलन अक्षुण्ण बनाए रखने के लिए वातावरण अति आवश्यक है। और फिर सीध तीसरा दिया गया यहाँ पर कि ताप और सूर्य प्रकाश दोनों वातावरण से होकर गुजरते हैं। अब इन तीनों कथनों को आपको अच्छे तरीके से समझना है। अगर आपने इसके बारे में पढ़ा होगा तो ईजिली आपको समझ में आ गया होगा और आप कमेंट बॉक्स में अपना राइट आंसर भी बता दिए होंगे। तो देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी। क्या हो जाएगा राइट आंसर, यानी कि पहला भी सही है, दूसरा भी सही है और तीसरा भी सही है। वातावरण में पश्च परावर्तित विकिरण को एल्बिडो की संज्ञा दी जाती है और सबसे ज़्यादा एल्बिडो किसका होता है? ताज़ा बर्फ का, यानी बर्फ से जो जब प्रकाश उस पर पड़ता है तो ज़्यादा रिफ्लेक्ट हो जाता है, वही उसका एल्बिडो है। ठीक है, तो I hope कि ये आपको समझ में आ रहा होगा। फिर दूसरा है काया का ताप संतुलन अक्षुण्ण बनाए रखने के लिए वातावरण जो है बहुत ज़्यादा आवश्यक है, यानी कि आपके जो एटमॉस्फेयर है और उसका ताप संतुलन आपको बनाए रखना तो वातावरण की आवश्यकता आपको बहुत ज़्यादा जरूरी है। फिर ताप और सूर्य प्रकाश दोनों वातावरण से होकर गुजरते हैं, ये भी आपका सही है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन डी आपका पूरी तरीके से राइट आंसर हो जाएगा। अगर ऑप्शन डी आपने राइट आंसर बताया तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर टेन। देखिए यहाँ पर पूछा जा रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय पेय जलापूर्ति और स्वच्छता दशक निम्नलिखित में से किस कालावधि में मनाया गया है। ये क्वेश्चन एक पूछा गया था 2018 में, ये भी क्वेश्चन आपका पूछा गया था। और ये मंथ में कब हुआ था? ये दिसंबर 2018 का क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, 1981 से लेके 1990 के बीच की ये कालावधि में मनाया गया था, ये आपको याद रखना है। अंतर्राष्ट्रीय पेय जलापूर्ति और स्वच्छता दशक इन सभी विकल्पों में से जो है उन्नीस से लेके 1990 के बीच में मनाया गया था। तो यहाँ पर ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 11। देखिए यहाँ पर पूछा जा रहा है बेसिकली कि ताप विद्युत संयंत्रों में उत्पादित फ्लाई एश एक पर्यावरण हितैषी संसाधन है जिसका किसमें उपयोग किया जाता है, ये आपको बताना। उसके संदर्भ में यहाँ पर कुछ विकल्प दिए गए हैं और नीचे दिए गए विकल्पों यानी एक से अधिक जो है यहाँ पर स्टेटमेंट सही हो सकते हैं, इसलिए नीचे यहाँ पर विकल्प दिया गया है। इन्हीं चारों में से आपको अपना राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। तो बेसिकली देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। ये चारों आपके सही हैं, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। सूक्ष्म पोषक के रूप में जो है इस फ्लाई एश का जो है इस्तेमाल किया जा सकता है। बंजर भूमि के विकास में भी ये काम करता है क्योंकि बहुत सारे माइक्रो न्यूट्रिशंस जो है मतलब पोषक तत्व जो है इस फ्लाई एश में होते हैं। जैसे ताप विद्युत गृह का मतलब जहाँ पर बिजली बनाई जाती है, जैसे कोयले को बर्न किया जाता है तो उसमें से फ्लाई एश ऊपर से निकलता है, तो उसको फिल्टर भी किया जाता है। ऐसा नहीं कि एटमॉस्फेयर पे छोड़ दिया जाता है वायुमंडल में, तो उसको फिल्टर करके रखा जाता है और इसका इस्तेमाल सूक्ष्म पोषक के रूप में एग्रीकल्चर में किया जाता है, बंजर भूमि को फिर से उपयोगी बनाने में किया जाता है, बांध और जल धारण संरचनाओं में किया जाता है, जैसे सीमेंट बनाने में भी इसका इस्तेमाल होता है और ईंट उद्योग में भी इसका इस्तेमाल होता है। तो एक तरीके से पर्यावरण हितैषी संसाधन के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पर ये चारों आपके सही है जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है, तो ये आपका राइट हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 12 और ये वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि प्राकृतिक विपदाओं के निम्नलिखित प्रकारों में से किसका निश्चित प्रारंभ और अंत नहीं होता है, ये आपको बताना है। यानी कि कोई निश्चित प्रारंभ होने का टाइम नहीं है और अंत होने का समय नहीं होता, ये कौन सी आपदा है ये आपको बताना है। पहला भूकंप दिया गया, बी भूस्खलन, सी दिया गया प्रभंजन यानी हरिकेन और सी दिया गया सूखा। अब इन चारों में से ही आपको अपना राइट आंसर बताना है। देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, नीचे ये जबकि ये डी होना चाहिए, ये डी है आपका, ठीक है। सूखा वाला ऑप्शन क्या है आपका, डी है, टाइप में थोड़ा सा मिस्टेक है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा सूखा। क्वेश्चन में ये पूछा गया था कि प्राकृतिक विपदाओं के इन सभी विकल्प के प्रकारों में से किसका निश्चित प्रारंभ और अंत नहीं होता, यानी सूखे का कोई प्रारंभ आप नहीं गेस कर सकते कि कब से सूखा स्टार्ट होने वाला है, और मान लीजिए बारिश बहुत समय तक नहीं हुई तो वो इलाका आपका सूखाग्रस्त हो जाएगा और अंत कब होगा ये भी आप निश्चित नहीं कर सकते। जबकि भूकंप आपका हलचल थोड़ा सा होगा कभी और वो फिर से ख़त्म हो जाएगा, ठीक है, तो इसका आप प्रेडिक्शन कर सकते हैं। भूस्खलन भी ऐसा नहीं कि इसका प्रेडिक्शन नहीं कर सकते हैं, हरिकेन का भी, तो ये तीनों। लेकिन सूखा का कब प्रारंभ और अंत है ये जो है आप नहीं क्लियर कर सकते हैं। तो बेसिकली यहाँ पर आपका ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, हमारा राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। तो अगर आपने ऑप्शन डी राइट आंसर बताया है तो ये आपका सही आंसर है। तो यहाँ पर जो है आपके ये 12 क्वेश्चन मैंने कंप्लीट करा दिए और सभी क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये प्रीवियस ईयर से क्वेश्चन मैंने लिए हैं। और जैसा कि मैंने आपको बीच में भी बताया कि 2020 के क्वेश्चन और 2019 के क्वेश्चन मैं इसके टाइप कर रहा हूं, तो ये भी क्वेश्चन मैं आपको करा दूंगा लोक विकास एवं पर्यावरण यूनिट के। तो और भी यूनिट से अगर आपको क्वेश्चन चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे लिखकर जरूर बताइएगा, जैसे भी आपकी हेल्प हो सकती है वो सारा कुछ मुझे बताइएगा। एक रिसर्च aptitude का आपने बताया तो उस पर भी मैं काम कर रहा हूँ, क्वेश्चन टाइप हो रहा है उसको भी मैं करा दूंगा। उसमें भी 2021 के भी क्वेश्चन मैं कराऊंगा आपको, इसके साथ साथ 2020 के भी क्वेश्चन मैं करा दे रहा हूँ और 2019 के भी क्वेश्चन करा दूँ। संभवतः मैं प्रयास करूंगा कि ये तीनों साल के 21, 20 और 19 के, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको मैं रिसर्च aptitude का करा दूंगा। तो थोड़ा सा समय दीजिएगा, ये सारे क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो का सेशन आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो कहीं से भी अच्छा लगे तो वीडियो को आप लाइक करके हमें अप्रिशिएट कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा कंटेंट को टाइप करने में, क्योंकि मैं बहुत सारे तो लोग नहीं, मुझे अकेले सारा काम करना होता है, टाइप करने में फिर वीडियो को बनाने में काफ़ी ज़्यादा समय लगता है, और उसके बदले मैं कुछ चाहता तो नहीं, बस अप्रिशिएट जैसे मोटिवेशन बना रहे कि आपको कंटेंट मैं प्रोवाइड करता हूँ, आपको इससे हेल्प मिल रही है तो आप लाइक कर रहे हैं, ठीक है। तो लाइक करके हमें अप्रिशिएट करें, वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं मैक्सिमम दोस्तों के साथ, ताकि उनको भी इस वीडियो से हेल्प मिल सके। अगर चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन का बटन होता है उसको आप प्रेस कर लीजिए। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करें, निश्चित रूप से आपको इस चैनल से फ़ायदा होगा, ये मैं आपको भरोसा दिलाता हूं। तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।